दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही बेहतरीन प्लान के 25 बाई 45। जैसा कि आपने हमारा थंबनेल देखा होगा और इसी मॉडल को आज हम डिस्कस करें करने वाले हैं, जिसका साइज़ है 25 बाई 45, जहां पर आपको दो बेडरूम, एक डाइनिंग रूम और एक लिविंग हॉल टाइप का भी मिलता है और इसमें दो लेटरिन बाथरूम और किचन, स्टेयर्स, कार पार्किंग की व्यवस्था भी मिलती है। बल्कि 25 बाई 45 में बहुत ही बेहतरीन मॉडल डिज़ाइन किया है और आपको लगेगा नहीं, बहुत ही बेहतरीन है। मैं अभी आपको टू डी मैप इसका विद साइज़ डिस्कस करूंगा कि रूम का कितना साइज़ है, किचन और लेटरिन बाथरूम का साइज़ क्या है और कहाँ पर विंडो, कहाँ पर चीज़ें सारी एडजस्ट करनी है। तो आप इस वीडियो पर बने रहें। और आपसे मैं एक अनाउंसमेंट करना चाहूँगा, अगर आप किसी भी टाइप की बिल्डिंग, घर, नक्शा बनवाना चाहते हैं तो आप हमारी पेड सर्विस का भी यूज कर सकते हैं। नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप मुझे वहाँ पर कांटेक्ट कर सकते हैं। आप किसी भी टाइप का टू डी और थ्री डी मैप बनवा सकते हैं, वो लेकिन सर्विस पेड होगी। तो आज का जो मॉडल है उसे हम डिस्कस करते हैं। उससे पहले आपसे गुजारिश करेंगे, अगर आपने अभी तक small house plan को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जरूर सब्सक्राइब और साथ साथ बेल आइकन दबाएं, इससे मेरे आने वाले सभी वीडियो आप देख सकें। तो चलो आज का जो 25 क्रॉस 45 का HOUSE PLAN है उसे डिस्कस कर लेते हैं।
तो ये जैसा कि दोस्तों आपने देखा, मैंने आउटर वॉल क्रिएट कर दिया। अब आपको मैं हाईलाइट करके दिखा देता हूँ सारा कहाँ पर क्या चीज़ बनने वाली है और उसका डायमेंशन क्या होगा। तो सबसे पहले मैं विंडो यहाँ पर क्रिएट करता हूँ। विंडो आप कहाँ कहाँ पर लगा सकते हैं और वेंटिलेशन का। तो सबसे पहले तो आपको ये पीछे बेडरूम जो मैंने क्रिएट किया, यहाँ पर एक विंडो मैं हाईलाइट कर देता हूँ आपका। तो ये आपका पीछे एक विंडो लग जाता है। अगर हम इस रूम की बात करें तो ये आपका जो रूम है, यहाँ पर इस के रूम की वेंटिलेशन के लिए आपको यहाँ पर एक विंडो दे सकते हैं। ये आप एक यहाँ विंडो दें क्योंकि वेंटिलेशन का कोई प्रॉब्लम जिसमें ना हो। ये एक विंडो हो गया। और ये आपका दोस्तों लिविंग रूम है, तो ये तो मेन डोर है और ये आपका एक विंडो है। तो मैं यहाँ एक विंडो हाईलाइट करता हूँ, तो ये एक विंडो हाईलाइट यहाँ पर हो गया। और इस वाले बेडरूम के लिए ये भी एक बेडरूम है, तो आप यहाँ पर एक विंडो यूज कर सकते हैं जिसमें आपको वेंटिलेशन का कोई भी प्रॉब्लम ना हो। तो ये तो विंडो होगी इनर, जो आप अगर आपका ये थ्री साइड क्लोज्ड नहीं है, चारों तरफ सपोज दैट हाउस क्लोज नहीं है, आपका इस कॉर्नर पर है या रोड है, तो आप यहाँ पर डोर वगैरह लगा सकते हैं, या आप यहाँ पर जो लिविंग रूम है बड़ा सा विंडो भी लगा सकते हैं, या आप डोर भी यहाँ लगा सकते हैं अगर इस साइड आपका रोड है। अगर क्लोज्ड है तो आप इसको छोड़ सकते हैं। और इस वाले रूम में भी आप पीछे से वेंटिलेशन दे सकते हैं अगर पीछे आपका रोड है तो, अगर नहीं है तो आप इसे हटा सकते हैं। और ये दोस्तों किचन था हमारे यहाँ पर, किचन है तो इसमें भी आप बाहर से एक विंडो दे सकते हैं अगर आपका यहाँ पीछे रोड है तो। और ये लेटरिन बाथरूम है तो इसमें कोई आवश्यकता नहीं है। ये आपका एक पूरा बेडरूम है बड़ा सा, तो इसमें भी आप एक विंडो इधर दे सकते हैं अगर रोड होता है तो। और साथ ही साथ इसमें आप दे दें वेंटिलेशन का, जिसमें कोई भी प्रॉब्लम आपको फेस करने को ना मिले। अगर ये क्लोज्ड है सभी चीज़ें तीनों साइड, तो आप ये बाहर वाला विंडो हटा सकते हैं। अब इसे मैं क्या करता हूँ हाईलाइट, ये तो हो गई। अब मैं वॉल को हाईलाइट कर देता हूँ, जो भी वॉल्स हैं आउटर वॉल, तो इनके लिए हाईलाइट करने पर आपको ये क्लियर दिखने वाला है। तो ये देखिए मैं हाईलाइट कर रहा हूँ, जितनी वॉल्स हैं सबको हाईलाइट कर देता हूँ। ये आपका विंडो यहाँ पर आप मैं छोड़ रहा हूँ, बाद बाद बाकी जितनी भी चीज़ें हैं सारी मैं यहाँ पर हाईलाइट कर रहा हूँ। हाईलाइट से दोस्तों आपका जितना भी वेंटिलेशन ये रूम है ये आपका बेहतरीन देखने लगता है। ये आपका जो किचन है, मैं इसको हाईलाइट मैं भी बताऊंगा कहाँ पर क्या है किचन और उसका साइज़ क्या है, ये भी मैं आपको यहाँ पर आज बताने वाला हूँ। तो टू डी मैप में आपको सारा बिल्कुल बेसिक सीरीज सारी चीज़ें पता चल जाती हैं। तो ये दोस्तों आउटर वॉल है, ये आउटर वॉल है और ये आउटर वॉल दोस्तों यहाँ पर देखिए मैंने क्रिएट कर दी। और फ्रंट की आउटर वॉल ये है, यहाँ पर आप विंडो वगैरह दे सकते हैं। फिलहाल यहाँ स्टेयर्स हैं और इस रूम को भी मैं हाईलाइट कर देता हूँ जो आपका फ्रंट में रूम है, ये देखिएगा, ये देखिएगा। तो टोटल हाईलाइट हो चुकी हैं चीज़ें, अब देखिएगा ये। अब मैं आपको मेंशन करके ये बताता हूँ कहाँ पर क्या है और उसका साइज़ क्या है। तो ये तो दोस्तों आपका डाइनिंग हॉल है, आप देख सकते हैं, और इसका जो साइज़ है 11 फीट क्रॉस 3 फीट, ये देख सकते हैं। तो इसकी साइज़ की बात हो गई। ये दोस्तों आपका किचन है, ये आपका किचन एरिया है और इसका जो साइज़ है seven feet cross seven feet है स्क्वायर फीट में। ये आपका टॉयलेट एंड बाथरूम है जिसका साइज़ है फोर क्रॉस सेवन अप्रॉक्स में बता रहा हूँ दोस्तों, आप थोड़ा मेंशन देख सकते हैं। और ये आपका बेडरूम है, बड़ा सा बेडरूम है और इसका साइज़ है जो ट्वेल्व क्रॉस टेन फीट है। मैं आपको दोस्तों पहले आपका कहाँ पर कौन डोर लगेगा, आप इस वाले किचन को ओपन ही रखें, यहाँ पर डोर ना लगाएं। ये आपका लेटरिन बाथरूम है, तो यहाँ पर आप एक ये डोर ऐसे लगाएंगे जो कि रूम से होता हुआ जाएगा। आप रूम में एंट्री करेंगे। और ये भी आपका एक बेडरूम है, तो यहाँ पर आपका ये एक डोर लगेगा जो ऐसे ओपन होगा। और इसमें भी आपका ये जो बेडरूम है ये आपका भी डोर लगने वाला है, ये देखिएगा, ठीक है। और इस बेडरूम में भी आपका डोर ऐसे लगने वाला है। और ये जो आपका स्पेस है यहाँ पर भी आपको एक बेडरूम, ये जो लिविंग रूम है यहाँ पर एक डोर लगेगा। तो ये तो डोर की पोजीशन हो गई, ये साइज हो गया, ये विंडो हो गया। अब ये दोस्तों लिविंग रूम बचता है जो कि काफ़ी बड़ा सा है। ये लिविंग एरिया जो कि सेवेंटीन क्रॉस इलेवन फीट का अप्रॉक्स है। आपको हो सकता है छोटा लग रहा हो, लेकिन ये अब जब आप थोड़ा जो डिज़ाइनिंग है ये इधर उधर हो जाता है दोस्तों, क्योंकि मैं एग्जैक्ट थर्मोमीटर लेकर, लेकिन आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि सेवेंटीन क्रॉस एट्टी का है। और ये दोस्तों यहाँ पर कार PARKING के लिए, कार PARKING के लिए आपका स्पेस है। इसका साइज है twelve into ten inches cross eleven feet. ये आपका कार PARKING का स्पेस है। ये आपकी स्टेयर्स हैं जहाँ आप इधर से अप करेंगे दोस्तों, यहाँ से आप ऊपर जाने वाले हैं और ऐसे जाकर आप ऐसे आ जाते हैं। और ये आपका एक बेडरूम है जो कि काफ़ी बड़ा है, बारह फीट इंटू इलेवन, सॉरी बारह बाई ग्यारह फीट का। और ये दोस्तों आपका मैंने यहाँ पर हाईलाइट नहीं किया है, ये आपका छूट गया है। ये आपका दोस्तों एक किचन एरिया है, चलो मैं इसे हाईलाइट कर देता हूँ। सॉरी किचन कह रहा हूँ, लेटरिन और बाथरूम। मैंने बताया था आपको दो लेटरिन और बाथरूम लगेंगे, बनाया है मैंने। तो ये आपका एक लेटरिन बाथरूम और है, लेटरिन और बाथरूम जिसका साइज है सेवन क्रॉस फोर। तो ये आपका कार PARKING पूरा सॉरी HOUSE PLAN DESIGN हो जाता है दोस्तों 25 बाई 45 में। ये आपका डाइनिंग हॉल है 11 बाई 10 का, साथ में इसकी अटैच्ड ही आपका किचन है सेवन बाई सेवन का, जिसमें आपको गेट मैंने नहीं दिया, ओपन किचन रखें आप। और साइड में आपका टॉयलेट एंड बाथरूम, जिसके लिए आपको इस रूम से होकर जाना पड़ेगा। तो ये फिक्स हो गया। अगर आप दोस्तों टॉयलेट बाथरूम नहीं बनाना चाहते हैं और थोड़ा अपने घर को वेंटिलेट करना चाहते हैं तो आप इस टॉयलेट और बाथरूम के ऊपर आप एक जाल रखवा दें, वेंटिलेशन के लिए ओपन स्पेस छोड़ दें और छत पर आपका जाल रख जाएगा, जैसे यहाँ से रोशनी आएगी ऊपर से और सभी में आपका प्रॉपर वेंटिलेशन होगा। अगर आप केवल एक टॉयलेट और बाथरूम चाहते हैं तो आप ये वाला टॉयलेट और बाथरूम रखें, बाद बाकी इसको आप एज अ जाल ऊपर रखवा सकते हैं। तो आपका बेडरूम में, किचन में और डाइनिंग हॉल में रोशनी आता ही रहेगा। ये आपका लिविंग हॉल है, देखिए सत्रह बाई ग्यारह फीट का ये पूरा आपको एरिया कवर करेगा। ये latrine bathroom seven by four का, ये बेडरूम, ये बेडरूम और ये डाइनिंग। तो लगभग आपके तीन बेडरूम 25 बाई 45 में बेहतरीन सा हाउस DESIGN हो जाता है विद कार PARKING। यहाँ पर आप अपनी कार PARKING कर सकते हैं। अगर इस साइड भी रोड है तो आप यहाँ पर एक गेट डोर लगा सकते हैं, यहाँ भी डोर लगा सकते हैं, ये तो आप पर डिपेंड करता है। तो ये पूरा मॉडल था जो मैंने डिस्कस किया। और अगर आप हमारी पेड सर्विस का यूज़ करना चाहते हैं तो आप हमारी पेड सर्विस का भी यूज कर सकते हैं। आपको नंबर हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप मुझे वहाँ कांटेक्ट करें। कोई भी आपका मॉडल, घर, स्कूल जो भी हो, आप हमसे डिज़ाइन करवा सकते हैं।
तो दोस्तों ये मॉडल आपको कैसा लगा हमें comment करके बताएं। साथ साथ वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। अगर आप हमारी पेड सर्विस का यूज़ करना चाहते हैं तो आप हमें मोबाइल फ़ोन पर कांटेक्ट कर सकते हैं। आपका नंबर मैंने WhatsApp का डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ पर आपको क्विक रिस्पॉन्स मिलेगा, आपसे बात की जाएगी और आपका जो भी प्रॉब्लम हो उसे समझा जाएगा, उसके अकॉर्डिंग आपका HOUSE PLAN किया जाएगा और बहुत ही बेहतरीन तरीके से सारी चीज़ें होंगी। तो आज का जो मॉडल है 25 क्रॉस फोर्टी वो कैसा लगा उसका फीडबैक ज़रूर दें। अगर आपका कोई रिकमेंडेड मॉडल हमें comment करके बता सकते हैं आप, हम किसी न किसी का रैंडम मॉडल ज़रूर क्रिएट करते हैं। तो आज के मॉडल के विषय में क्या आपका राय है, आपका क्या सुझाव है, आप हमें comment करें और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दें। अगर आप ये वीडियो फेसबुक या WhatsApp पर वॉच कर रहे हैं तो वहाँ पर भी शेयर कर दें। Thanks for watching.